Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे और मैं हूं सूरज राज। आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं बेटा जो BA 1st semester में है और हम राजनीतिक विज्ञान जिसे कहते हैं पॉलिटिकल साइंस, उसके पेपर की बात करने वाले हैं। फर्स्ट सेमेस्टर के जो छात्र हैं फर्स्ट ईयर के हैं, B A first year first semester और राजनीतिक विज्ञान जिसे हम पॉलिटिकल साइंस बोलते हैं। इस पेपर में हम MCQ क्वेश्चन देखने वाले हैं जो एग्जाम दो हज़ार बाईस के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। मैं आपसे वादा कर सकता हूं कि एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। कोई कोई यूनिवर्सिटी सारे के सारे MCQ क्वेश्चन करा रही है, कुछ यूनिवर्सिटी रिटन करा रही है, तो हम रिटन के लिए अलग नोट्स हमने प्रोवाइड कराए हैं और MCQ क्वेश्चन के लिए अलग से नोट्स हमने प्रोवाइड कराए हैं। दोनों सब नोट्स आपका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर हमारे टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए, वहां आपको लिंक सेंड कर दिया जाएगा। दो तीन दिन में सारे नोट्स को आप डाउनलोड कर पाएंगे बड़े आसानी से। ठीक है, तो आपने अभी तक हमारे यूट्यूब Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। हम हमेशा आपका साथ देंगे हर परिस्थिति में, चाहे कुछ भी हो जाए, समझ रहे हैं ना। तो बस आपको हमारे यूट्यूब चैनल Paper Hacker को भी सब्सक्राइब कर लेना है। देखो यहाँ बात करने वाले हम बहुविकल्पी क्वेश्चनों की, जैसे वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन बोला जाता है। जैसे कि पूर्वांचल यूनिवर्सिटी है जिसमें टोटल की टोटल MCQ क्वेश्चन बन रहे हैं। बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऐसी है जो MCQ क्वेश्चन दोनों बना रही है, रिटन और MCQ. जैसे कि एमजीपीआरयू है जिसमें आपको रिटन भी पूछा जाएगा और MCQ. आगरा में भी आपको रिटन भी पूछा जाएगा और MCQ. तो ऐसे दोनों छात्रों के दोनों टाइप के हमारे MCQ क्वेश्चन को डाउनलोड कर लीजिए। मैं आपसे वादा कर सकता हूँ कि आपको फेल करने वाला कोई फायदा नहीं है आपके यूनिवर्सिटी के अंदर। Paper Hacker से जुड़ जाइए अभी, ठीक है। तो चलो हम स्टार्टिंग करते हैं। आप आपके प्रश्न को देखना है कि आपकी कितनी तैयारी है, ठीक है। आपने बस इसको पढ़ लेते हैं। मैंने आपको यहाँ से दो बुकों से, मैंने जो इंपॉर्टेंट्स है जो काफी पॉपुलर बुकें होती है उन बुकों से उठाया है और कुछ मैंने अपने तरफ से क्वेश्चनों को ऐड किया है और कोट करके आपके सामने इन क्वेश्चनों को लाए हैं। आप हमारे जो नोट्स को डाउनलोड करोगे वो दो बुकों से और मेरी तरफ से बनाए गए कुछ क्वेश्चन उसमें ऐड होंगे। आप बहुत ध्यान से पढ़ के चले जाना। मैं आपसे वादा कर सकता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई नहीं है, ठीक है। तो देखो पहला क्वेश्चन आपके सामने है। देखो पहला क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए यहाँ बोला गया श्रुति का अर्थ क्या होता है। श्रुति माने होता है सुनने वाला, जो सुनता है उसे श्रुति बोला जाता है। तो सुनना अर्थ हो जाएगा ऑप्शन नंबर जिसने दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है शांति पर्व किससे संबंधित होता है। तो शांति पर्व की बात की जा रही है, शांति रखना किसमें, महाभारत के अंतर्गत आएगा ये ऑप्शन नंबर। देखो मैंने कहा पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे फिर आंसर को पढ़ेंगे, इस तरीके से हम पढ़ रहे हैं और हम अच्छी तरीके से क्लियर करते चलेंगे। चलो उसके बाद में है गणसंघ का अर्थ बताइए। गणसंघ का क्या अर्थ होता है? चलो मैं तुमसे पूछता हूँ गणसंघ का अर्थ क्या होता है, बता दो थोड़ा। चलो गणसंघ का अर्थ क्या होता है? जनजाति होता है बेटा। ऑप्शन नंबर जिसने बी को लॉक किया परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सौ परसेंट एग्जाम में आपको पूछे जाएंगे और कोई भी बाहर नहीं जाएगा। देखिए यहां बोला गया है निर्वासन किसे बोला जाता है? निर्वासन बोला गया निर्वासन दंड से कहते हैं। निर्वासन दंड, निर्वासन दंड किसे क्या होता है? निर्वासन दंड होता है देश से निकालना, किसी को देश से निकालना निर्वासन दंड के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है कौटिल्य को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? कौटिल्य को दूसरे किस नाम से जाना जाता है?
कौटिल्य को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? आप हमारे नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एम सी क्यू क्वेश्चनों का भी नोट्स हमने प्रोवाइड कराया है और रिटन एग्जाम, जिसका रिटन एग्जाम हो रहा है उसके लिए भी लिखित परीक्षा दोनों के लिए हमने दे रखे हैं। तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और हमारे टेलीग्राम ज्वाइन हो जाइए टेलीग्राम पर, और फेसबुक पेज को लाइक कर दीजिए, फेसबुक पेज का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और हमारे दूसरे चैनल है B A by paper hacker, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, उस पर केवल आपको बी ए की वीडियो मिलेगी जो आप देख रहे हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है अर्थशास्त्र के रचयिता कौन है? बेटा अर्थशास्त्र के रचयिता कौन है हमसे पूछा गया, अर्थशास्त्र के रचयिता कौन है बताइए, अर्थशास्त्र के रचयिता कौन है? कौटिल्य, बहुत ही बढ़िया बेटा, अर्थशास्त्र के रचयिता कौटिल्य को बोला जाता है। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। अब देखो यूनिट नंबर दो में कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है, यूनिट नंबर दो में दे रखे हैं। यहां से देखो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंधित जितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो देखेंगे। यहां बोला गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, ये हमसे पूछ लिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ अठारह सौ पिचासी में, अठारह सौ पिचासी में हुई थी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? तो राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना की थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी, किसके द्वारा हुई थी, उसका नाम बताना है, बताओ। ए ओम होम द्वारा। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे, ए ओम ए ओ कह सकते हैं, ए ओ होम द्वारा। ऑप्शन नंबर नेक्स्ट वो है अठारह सौ पिचासी मुंबई में आयोजित कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन के अध्यक्षता किसने की थी, बताइए। अध्यक्षता तो की गई थी, वो किसके द्वारा की गई थी, उसका नाम क्या था? W C Banerjee. Option number जिसने प्रथम जो आयोजित हुई थी, याद रखना मुंबई के अंदर अठारह सौ पिचासी में, ठीक है, आयोजन किया गया था, प्रथम अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, तो डब्ल्यू उसके जो अध्यक्षता की गई थी, जो अध्यक्ष बने थे वहां के, वो हुई थी डब्ल्यू सी बनर्जी थे। ऑप्शन नंबर बी की ओर लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बात करने वाले हैं, उदार राष्ट्रवाद के प्रमुख नेता थे। उदार राष्ट्रवाद के प्रमुख नेता कौन थे? उदार राष्ट्रवाद के प्रमुख नेता कौन थे, आपको बताना है। बता दो फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। गोपाल कह सकते हैं Gopal Krishna Gokhale, Gopal Krishna Gokhale, option number D को लॉक करेंगे सभी लोग। चलो मोस्ट इंपोर्टेंट दो हज़ार बाईस में आने वाले क्वेश्चन है, मैं आपसे कह सकता हूं एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। आप इन क्वेश्चनों को पढ़ के जाते हैं तो आप खुद कहोगे कि सर जो आपने पढ़ाया वही पेपर में आया, सच में वही छपेगा, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला। यहाँ कह रहा है राजस्व मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये कथन किसका है? राजस्व मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये कथन, ये वाक्य किसने बोला था कि राजस्व मेरा, तो क्या है, किसने बोला था ये? कह सकते हैं बाल गंगाधर तिलक द्वारा बोला गया था, Bal Gangadhar Tilak. Option number B को लॉक करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है हमारे दल का नाम गरम दल और हमारे उद्देश्य का कारण नहीं वरन हमारे साधनों का कारण पड़ा है, ठीक है, ये कथन किसका है? कह रहा है इन साधनों के कारण हमारा नाम पड़ा है, ये मेरे हमारे दल का नाम गरम दल नहीं, हमारे उद्देश्यों का कारण नहीं है, वरन हमारे साधनों के कारण पड़ा है, ये कथन किसका है बताइए, ये किसने बोला था? तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बाल गंगाधर तिलक, बिल्कुल राइट, ऑप्शन नंबर डी की ओर लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, ध्यान से देखेंगे, देखो बोला गया है बंग कह सकते हैं बंगाल विभाजन किस वायसराय के समय में की घटना है, बताइए। जो बंगाल का विभाजन हुआ था उसमें वायसराय कौन था, बताइए, उस समय वायसराय कौन था? बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, लॉर्ड कर्जन, बहुत बढ़िया, Lord Curzon, option number A को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल बाल पाल किस दल के क्रांतिकारी थे? तो कौन से दल के क्रांतिकारी थे आपसे पूछा गया है, बताइए। लाल बाल और पाल, आपको पता है, मैंने अभी बताया ना, गरम दल, बिल्कुल ठीक है, जिसने भी दिया है गरम दल के थे लाल बाल पाल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंगाल विभाजन कब हुआ था? बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? बंगाल विभाजन कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस सौ पांच में बेटा, उन्नीस सौ पांच में हुआ था बंगाल विभाजन, उन्नीस सौ पांच में हुआ था। मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो फटाक से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। यहाँ कह रहा है शेरे ए पंजाब किसे कहा जाता है? शेरे ए पंजाब किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन का आंसर फटाफट कमेंट सेक्शन में देंगे क्या रहने वाला है। चलिए, हाँ, शेरे ए पंजाब किसे कहा जाता है? जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है Lala Lajpat Rai, option number D को लॉक करिएगा सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, एक बार देखेंगे। यहाँ बोला गया है, देखिए पंजाब केसरी के रूप में कौन जा, जा, जाना जाता है? तो कह सकते हैं जो पंजाब का केसरी के रूप में जो जाना जाता था वो कौन जाना जाता है, बताइए। ग्यारहवें क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है, लाला लाजपत राय, बिल्कुल ठीक है, लाला लाजपत राय को जाना जाता था, ठीक है, पंजाब केसरी के नाम से। और शेर एक पंजाब भी बोला जाता, पूरा पंजाब इनकी बात मानता था लाला लाजपत राय की, पूरा शेर था वहां का अकेला, उसकी देखिए उसका हुकूमत चलती थी, ऐसे कह सकते हैं। किस वायसराय ने भारत में बर, कह सकते हैं वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पास की थी? जो वर्नाक्यूलर जो प्रेस एक्ट थी उसको पास किया था वो कौन सा वायसराय था? उस वायसराय का नाम आपसे पूछा गया है, बताइए फटाफट कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। वो वायसराय का नाम बताना है आप सभी को। लॉर्ड क्या हो जाएगा? लॉर्ड क्या हो जाएगा? लिटन, लॉर्ड लिटन द्वारा, ऑप्शन नंबर जिसने ए दिया है परम सत्य आंसर है। मराठा और केसरी नामक समाचार पत्रों के संपादक कौन थे? देखिए मराठा और केसरी नामक समाचार पत्रों के संपादक पूछा गया है, वे कौन थे आपको बताना है। तो बिल्कुल लोकमान्य तिलक ही बोल सकते हैं, लोकमान्य जो तिलक थे, ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ बोला गया है कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष थे, बताइए कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर दो, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। <clears throat> Congress, यहाँ बोला गया है कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे?
बोले मैंने बोला था ना, क्या होता बोला था मैंने आपको, बनर्जी थे ना, बनर्जी, तो भूमेश चंद्र बनर्जी बोलेंगे, भूमेश चंद्र बनर्जी। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्ता आंसर होगा। देखो यहाँ से कुछ हमारे ऐसे क्वेश्चन संबंधित भी आपको पढ़ेंगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, मतलब यहाँ क्वेश्चन है उसका आंसर तुरंत दे रखा है तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी पढ़ लेते हैं क्योंकि ऐसे भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, मतलब आंसर यही होगा, एक वर्ड में आंसर होगा। देखो यहाँ बोला गया है इस विराट आंदोलन के पीछे, कह रहा है इस विराट आंदोलन के पीछे शताब्दियों के इतिहास था, ये कथन किसका है? मतलब कि सदियों का इतिहास था, शताब्दियों का इतिहास था, ये कथन किसका है? तो आप कहेंगे एनी बेसेंट का है, एनी बेसेंट इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को एक बार पढ़ लीजिए। भारत में लोहे पुरुष की संज्ञा किसे दी गई थी? ऐसे पूछा जाता है कि भारत में लोह जो पुरुष की संज्ञा दी गई थी वो किसे किसको दी गई थी? तो बोला सरदार वल्लभ भाई पटेल को दी गई थी, उसे लोह पुरुष भी बोला जाता था सरदार वल्लभ भाई पटेल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस और मुस्लिम लीग में लखनऊ जो पैक्ट, ठीक है, पर कब हस्ताक्षर किए थे? तो आप कहोगे वो किए थे उन्नीस सौ सोलह में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, कांग्रेस द्वारा कांग्रेस द्वारा प्रथम पूर्व स्वाधीनता का प्रस्ताव कब पारित किया गया? तो आप कहेंगे उन्नीस सौ उनतीस में पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस का सूरत जो विच्छेद सन इसमें हुआ था? तो जो सूरत, देखिए जो सूरत का विच्छेद हुआ था वो हुआ था सोलह उन्नीस सौ सोलह में, ठीक है। कांग्रेस के जो सूरत में लड़ाई हुई थी आपस में वो <clears throat> वो हुआ था उन्नीस सौ सोलह में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, भारतीय राष्ट्रीयता भारतीय राष्ट्रीयता ब्रिटिश राज्य की शिशुओं थी और ब्रिटिश अधिकारियों ने उनके पालने की या पालने को आशीर्वाद दिया, और इसका ये किसका कथन था? तो आप कहोगे ये था कूपलैंड का, ये कूपलैंड ने बोला था, ठीक है। ये कथन किसका था? कूपलैंड का था कि भारतीय राष्ट्रीयता ब्रिटिश राज्य के शिशु थी और ब्रिटिश अधिकारियों ने उसके पालने को आशीर्वाद दिया। तो ये ये कथन किसका है? ये कथन था कूपलैंड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शताब्दी को राष्ट्रीय जागृति की युग कहा जाता है? तो जो देखो ऐसा कौन सी शताब्दी है जिसको बोला जाता है राष्ट्रीय जागृति का युग? तो आप कहोगे वो थी उन्नीसवीं शताब्दी को भारत की राष्ट्रीय जागृति का युग कहा जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया कि भारत की उसमें क्या हुआ था, जो जो अधिवेशन हुआ था, मतलब कि इसमें लड़ाई हुई थी, ठीक है, क्रांति हुई थी, तो उसमें की है उन्नीसवीं शताब्दी के बाद लोग अपने जागरूक हो गए थे और इसको ही राष्ट्रीय जागृति बोला जाता है, और सब लोग एकत्र हो गए थे कि एक जैसे जो कहेगा वही करेंगे हम लोग, तो वो चीज थी। तो उन्नीसवीं शताब्दी के बाद में हमारा फिर ये निर्णय किया कि हम इन आ, मतलब कि अंग्रेजों को भगाएंगे, ये सब काम करना ये उन्नीसवीं शताब्दी के बाद स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि भारत के <clears throat> राष्ट्रीय जागरण को एक प्रबुद्ध राजनीतिक आंदोलन किसने कहा? तो आप कहोगे वो कहा था राष्ट्रीय जो जागरण था उसको जो एक आ, कह सकते हैं प्रबुद्ध रा, जो रा, राजनीतिक आंदोलन कहा गया था वो डॉक्टर रघुवंश ने कहा था। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना का मुख्य कारण ये था कि मैं कह सकते हैं वह और ब्रिटिश साम्राज्य के संकटों से सुरक्षा करना और उनको दिन भिन्न होने से बचाना चाहते थे। ये कथन किसका है? तो ये लाला लाजपत राय का है। मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? तो मुस्लिम लीग जो आ, कह सकते हैं लीग की जो स्थापना की गई थी वो आ, वो हुई थी उन्नीस सौ छह में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया कांग्रेस के किस अधिवेशन में भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया गया था? तो देखो कांग्रेस के किस अधिवेशन में भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया, वो है वर्धा अधिवेशन में। ऑप्शन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है हमारा आदर्श, कैसे बोला है आदर्श दवा की भीख मांगना नहीं अदापी निर्भरता है, ये कथन किसका है? मतलब हमारा जो आदर्श है वो दवा की भीख मांगना नहीं, अदापी क्या था या फिर अपितु निर्भरता है, ये कथन किसका था? तो ये था बाल गंगाधर तिलक का। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधि सम्मिलित हुए? तो आप हुए बहत्तर प्रतिनिधि सम्मिलित हुए थे जो प्रथम अधिवेशन हुआ था, बहत्तर लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि यहाँ बोला गया है कि देखो गांधी जी कब राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने? तो देखो जो गांधी जी थे वो कब राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो वो बने थे उन्नीस सौ चौबीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि भारत में स्वदेशी आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था? तो स्वदेशी आरंभ हुआ था तो उन्नीस सौ पाँच में प्रारंभ किया गया था। अब देखेंगे असहयोग आंदोलन से रिलेटेड क्वेश्चन जो बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो असहयोग आंदोलन से रिलेटेड क्वेश्चन को देखिए, यहाँ बोला गया है देखो असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था? तो असहयोग जो आंदोलन हुआ था वो उन्नीस सौ बीस में प्रारंभ किया गया था। इस तरीके से आंसर आपको दिए होंगे। प्रथम विश्व युद्ध कब प्रारंभ किया हुआ, मतलब प्रारंभ किस सन में हुआ था? प्रथम जो विश्व युद्ध हुआ था वो उन्नीस सौ चौदह में हुआ था, याद रखेंगे उन्नीस सौ चौदह में प्रथम विश्व युद्ध प्रारंभ किस सन में हुआ था? तो आपको उन्नीस सौ चौदह में। जलियांवाला बाग हत्याकांड की बात हुआ तो कब हुआ था? तो आपको उन्नीस सौ उन्नीस में जो जलियांवाला हत्याकांड हुआ था, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, एक बार इन क्वेश्चनों को ध्यान से देख लेंगे और आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। देख लीजिए, ये बोला गया है महात्मा गांधी की राजनीतिक गुरु कौन थे? तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक जो गुरु थे वो गोखले थे। कौन है बेटा? गोखले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ उत्तर इस क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसे कि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्रपिता के नाम से कौन जाना जाता था? तो महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है चोरी चौरा कांड कब कब घटित हुआ था? तो आपको पांच फरवरी उन्नीस सौ बाईस में चोरी चौरा कांड घटना हुई थी, पांच फरवरी उन्नीस सौ बाईस में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा। तो आप कहोगे उन्नीस सौ चौदह में लौटे थे। राष्ट्रीय का और कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे? उन्नीस सौ चौबीस में, ठीक है। साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो आप कहोगे साइमन कमीशन जो भारत आया था वो आया था उन्नीस सौ सत्ताईस में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है साइन, देखो यहाँ बोला गया है साइमन कमीशन में कितने ब्रिटिश सदस्य थे? तो साइमन कमीशन में कितने ब्रिटिश थे? तो सात सदस्य थे ब्रिटिश के थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है गांधी जी ने किस कारण असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया था? तो चोरी चोरा कांड के कारण, ठीक है। चोरी चोरा जो कांड हुआ था उस कारण क्या हुआ था, असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था, वही समाप्त कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला असहयोग आंदोलन प्रारंभ करते हुए गांधी जी ने ब्रिटिश शासन प्रदंत की वापस कर दिया, तो आपको केसर ए हिंद की उपाधि दी गई थी, केसर ए हिंद की उपाधि। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है हमें बिना सूर्य के कह सकते हैं प्रभात दिया गया, तो कह रहा है ये कथन किसका था? हमें बिना सूर्य के प्रभात दिया गया, ये है तिलक जी का, ठीक है, गंगा कहते हैं वो तिलक जी का है, तो ये कथन। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, अब देखो अनभिज्ञ आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सॉरी अनभिज्ञ अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन जो होता है उससे जो रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनसे देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ बोला गया है देखो सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया गया, तो आप कहोगे ये किया गया उन्नीस सौ तीस में। कब किया गया था? उन्नीस सौ तीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया बाहर, यहाँ कह रहा है महात्मा, देखो बोला गया महात्मा गांधी ने ऐतिहासिक दांडी यात्रा प्रारंभ की, तो आप कहोगे जो महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा प्रारंभ की थी वो की गई थी बारह मार्च, देखो बारह मार्च उन्नीस सौ तीस में, उन्नीस सौ तीस में महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा प्रारंभ की थी बारह मार्च उन्नीस सौ तीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, प्रथम गोलमेज कह सकते हैं गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया, तो प्रथम जो गोलमेज आयोजन हुआ था, सम्मेलन हुआ था, वो उन्नीस सौ तीस में ही हुआ था जब वे दांडी यात्रा के साइड गए थे तभी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गांधी जी ने नमक कानून कब तोड़ा था, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप कहोगे छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को ही नमक कानून को तोड़ दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है ब्रिटिश साम्राज्य एक अभिशाप है, मैं इसे समाप्त करके रहूंगा, ये कथन किसका है? ये किसने बोला कि ब्रिटिश साम्राज्य एक अभिशाप है, ये मैं इसे खत्म करके रहूंगा, ये महात्मा गांधी ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है गांधी इरविन समझौता किया गया, तो गांधी इरविन जो समझौता हुआ था वो कब हुआ था, ये हमसे पूछा गया है, तो आप कहोगे पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस में, सी ऑप्शन को पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस में तो हुआ था गांधी जो इरविन समझौता हुआ था, ठीक है, पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके साथ में है, देखो सातवां क्वेश्चन देखिए, <coughs> भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ? तो देखो भारत छोड़ो आंदोलन का जो प्रारंभ हुआ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में, अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत छोड़ो प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ? तो आप कहोगे वर्धा, जो वर्धा वर्धा अधिवेशन था उसमें पारित हुआ था भारत छोड़ो आंदोलन कांग्रेस के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है भारत में लौह पुरुष की संज्ञा किसे दी जाती है? तो देखो भारत में लौह पुरुष की जो संज्ञा दी जाती है वो सरदार पटेल को लौह पुरुष बोला जाता है। करो या मरो ये नारा किसने दिया था? तो महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो अब यहाँ प्रश्न क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ बोला गया है किस समझौतों के द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन को रोका गया? तो आपको गांधी इरविन समझौता के द्वारा जो जो सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया गया था उसको रोका गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? तो सितंबर उन्नीस सौ इकतीस में आयोजित किया गया दूसरा वाला। द्विराष्ट्रीय सिद्धांत किस कह सकते किसकी then है? द्विराष्ट्रीय सिद्धांत किसकी then है? तो मोहम्मद अली जिन्ना की देन है। याद रखना कि द्विराष्ट्रीय सिद्धांत जो किसकी then है? तो मोहम्मद अली जिन्ना की देन है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है किस योजना के द्वारा भारत के विभाजन को स्वीकृति प्रदान की? तो आप कहोगे जो जो कह रहा है किस योजना के द्वारा, तो आप कहोगे माउंट वेस्ट योजना के द्वारा क्या हुआ था, भारत के विभाजन को स्वीकृति प्रदान की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है माउंट वेज माउंट बेंटन योजना कब स्थापित की गई थी? तो आप कहोगे फरवरी उन्नीस सौ छियालीस में। अब यहाँ देखिए, यहाँ आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेगा, जैसे कि ये देख लीजिए भारतीय देखिए यहाँ बोला गया है भारतीय स्वाधीनता अधिनियम, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। हमारे नोट को आप डाउनलोड कर सकते हैं। पहली बार चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिए। यार आपके दोस्त जो आपके साथ स्टडी करते हैं उन्हें बता दो Paper Hacker क्या है, ठीक है, समझ रहे हो ना। उनको फटाफट चैनल को शेयर बोल दो और उनसे कह दो कि यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यहाँ से पढ़ाई करो अच्छे से और अच्छे नंबर से आपको पास होना है, क्योंकि आपको अपने दोस्त को लेकर चलना है, ठीक है, साथ में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखेंगे। देखो यहाँ क्वेश्चन बोला गया है भारतीय स्वाधीनता अधिनियम कब पारित हुआ था? तो आप कहोगे सन उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वाधीनता अधिनियम पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस अधिनियम द्वारा भारत को दो स्वाधीन राज्य भारत और पाकिस्तान में विभाजित कर दिया गया था? कौन सा अधिनियम था जो भारत हमारे पहले भारत जो था ना वो पाकिस्तान है वो भारत में ही था, लेकिन विभाजन कब? तो आप कहोगे अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान को अलग कर दिया गया, समझ रहे ना। हाँ, विभाजन हुआ था भारत और पाकिस्तान का। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस सौ सैंतालीस में यहाँ बोला गया उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय स्वाधीनता अधिनियम का उद्देश्य क्या था? तो वो था बेटा भारत विभाजन कर दो। क्या था? भारत विभाजन कर दो, स्वतंत्र राज्य भारत और पाकिस्तान का निर्माण करना था, ठीक है, स्वतंत्र भारत और पाकिस्तान का निर्माण करना था। चलो <clears throat> देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखो चौथा क्वेश्चन बोला गया है भारत का मिनी संविधान किसे कहा जाता है? तो भारत का मिनी संविधान है तो ये बोला जाता है, आपको पता है मिनी संविधान किसे बोला जाता है, तो भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस को बोला जाता है, ये मिनी संविधान था, ठीक है, मिनी संविधान उन्नीस सौ पैंतालीस को उन्नीस सौ पैंतीस को बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया प्रांतों में द्वैध शासन स्थापित किया गया था, उन्नीस सौ उन्नीस में द्वैध शासन स्थापित किया गया था। अब देखो कुछ रिलेटेड हमसे इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं, जैसे ये देख लीजिए ब्रिटिश सरकार द्वारा, देखो ब्रिटिश सरकार द्वारा उन्नीस सौ उन्नीस में कौन सा अधिवेशन पारित किया गया? तो आप कहोगे कह सकते हैं मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है क्या संविधान, कह रहा है क्या संविधान वैध शासन प्रणाली की अपेक्षा अधिक खराब है, ये कथन किसका है? तो आपको राजगोपाल राजगोपालाचारी का है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम द्वारा प्रांतों ने किस प्रकार की शासन व्यवस्था अपनाई गई? तो आप कहोगे वैध शासन अवस्था अपनाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया था, देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे, यहाँ पे एक बार वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा और आप दोबारा से रिपीट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो आपको जो अंतिम था वो था श्री राजगोपालाचारी। याद रखना ये भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। चारों यहाँ आप यूनिट नंबर तीन को देखेंगे। यूनिट नंबर तीन में बोला गया है कि भारतीय संविधान से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं, यूनिट नंबर तीन में बेटा भारतीय संविधान से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनेंगे उनको हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो वैसे हमारी आठ यूनिट है, हम इसको चार यूनिट को डिवाइड करेंगे, चार यूनिट को हम सेकंड वीडियो में देखेंगे, ठीक है। चार यूनिट को हम यहाँ क्लियर करने वाले हैं और बाकी हम सेकंड में देखेंगे, ठीक है। चलो <clears throat> इसको ध्यान देखिए। बाकी हम जो बात करने वाले हैं, हमने दो बुकों से क्वेश्चन उठाए और मैंने अपने तरफ से कुछ क्वेश्चनों को ऐड किया है। आप हमारे नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाइए और Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पर उसका लिंक मिल जाएगा आपको, वहां भी मैं पोस्ट कर दूंगा एक या दो दिन में। आप फिलहाल चेक कर लीजिए, शायद तब तक आप वीडियो देख रहे हैं आपको मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का दे रखा है। फेसबुक पेज को लाइक कर दीजिए, मतलब फॉलो कर लीजिए, वहां भी आपको वीडियोस मिल जाएगी देखने को। देखो यहाँ बात करने वाले हैं भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस संशोधन द्वारा समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष एंड अखंडता शब्द जोड़े गए थे? आपको पता है वो बयालीसवें संविधान संशोधन हुआ था, ठीक है। और इसी में क्या हुआ था बेटा, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़े गए थे। इसी को लघु संविधान के नाम से भी जाना जाता है, आपको पता होगा, इसको लघु संविधान के नाम से भी जाना जाता है। चलो बयालीसवें संविधान संशोधन लगा दो उन्नीस सौ छिहत्तर में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? स्थायी अध्यक्ष बेटा राजेंद्र प्रसाद थे, आपको पता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है भारतीय संविधान की रचना में किसने स्वाधिक कह सकते हैं स्वाधिक गंभीर प्रस्ताव डाला था? तो आपको पता होगा तीसरे क्वेश्चन का आंसर भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतालीस उन्नीस सौ पैंतीस में उन्नीस सौ जो भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस जो आया था उसे हम मिनी संविधान बोला जाता है, इसके थ्रू ही हमारा भारत का विभाजन हुआ था, तो ये बहुत ज्यादा पॉपुलर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया तो यही हमारा गंभीर प्रभाव डाला था भारत संविधान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला कि भारतीय संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित प्रतिबिंबित करता है, तो क्या करता है, प्रतिबिंबित कौन करता है आपसे पूछा गया भारतीय संविधान के उद्देश्यों को, तो वो करता है बेटा चौथे का ऑप्शन जिसने भी दिया है संविधान की प्रस्तावना, बिल्कुल राइट हो जाएगा, संविधान की प्रस्तावना, ठीक है, प्रतिबिंबित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है <clears throat> प्रस्तावना, भारत की प्रस्तावना आर्टिकल ट्वेंटी टू को बोलते हैं, ठीक है, थर्टी टू को। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है देखिए भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां होती हैं? भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं और कितनी अनुसूचियां हैं? तो याद रखिए तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं और बारह अनुसूचियां हैं। जिसने भी ऑप्शन नंबर लॉक किया है डी को, बिल्कुल राइट होगा, डी को जिसने लॉक किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के चलते हैं। यहाँ बोला गया है भारतीय संविधान में संशोधन की पद्धति का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में। आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के थ्रू क्या होता है बेटा, किसी भी आर्टिकल में हम संशोधन कर सकते हैं, किसी भी संविधान संशोधन में, मतलब संविधान में जो संशोधन किया जाता है वो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के तहत किया जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है भारत में संघात्मक शासन है क्योंकि, बताइए संघात्मक शासन का मतलब होता है संविधान द्वारा केंद्र और राज्य में स्पष्ट शक्ति विभाजन। ठीक है, आप जानते हैं एक होता है संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। देखो राज्य सूची होती है तो राज्य कानून बना सकता है, समवर्ती सूची पर राज्य और केंद्र दोनों बना सकते हैं, एक केंद्र सूची होती है जो केंद्र बनाता है उनकी। ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात को। चलो <clears throat> next question आपसे पूछे गए, देखिए क्वेश्चन इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं, इसको डी को बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि किस अनुच्छेद में संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने से उत्पन्न संकट का उल्लेख किया गया है? तो आर्टिकल तीन सौ छप्पन, देखो आर्टिकल तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ आपको पता है ये राष्ट्रपति आपातकाल लगता है, आपातकालीन के थ्रू बनता है। और कभी भी याद रखना, कभी कोई सा भी आपातकाल लग जाए लेकिन हमारा आर्टिकल बीस और इक्कीस कभी भी निरस्त नहीं होता, बाकी सारे हमारे मौलिक अधिकार खत्म हो जाते हैं, हमसे छीन लिए जाते हैं जब हम पे क्या होता है आपातकालीन लगता है देश में। ठीक है, राष्ट्रपति आपातकाल लग जाए, वित्त आपातकाल लग जाए तो। <clears throat> चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। भारत में संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस क्षेत्र के संविधान से ली गई है? देखो बोला गया कि भारत में संविधान संशोधन की प्रक्रिया, हम जब भारत में संशोधन करेंगे तो अफ्रीका, मतलब हम फ्री में करना चाहेंगे भाई, जो भी काम करेंगे फ्री में, या ट्रिक है संशोधन को याद करने की, फ्री में करना चाहेंगे, तो अफ्रीका से ली गई है। दक्षिण अफ्रीका से क्या लिया गया है कि संविधान में संशोधन प्रणाली, जो आर्टिकल छत्तीस बोलता है ना, सॉरी आर्टिकल तीन सौ अड़सठ बोलता है, वही संशोधन प्रणाली की बात की गई है। और संशोधन किसके थ्रू होता है? आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के तहत। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है भारतीय संविधान की कह सकते हैं प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन है? देखो प्रारूप समिति की बात करें, जब रूप किसका सही होता है तो कहोगे अंबेडकर जी का, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को प्रारूप समिति के अध्यक्ष बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान निर्भर कह सकते हैं निर्भरता सभा या फिर परा, कह सकते हैं परामर्शदाता कौन थे? तो आप कहोगे वो थे बी एन राव, इनके जो परामर्श देते थे और उसको निर्माण किया था संविधान का। ठीक है, तो B N Rao. Next question बोला गया संविधान निर्भरता सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तुत किया गया था उद्देश्य प्रस्ताव। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया भारतीय संविधान के आर्टिकल तीन सौ सत्तर, आप जानते हैं तीन सौ सत्तर किस राज्य में सम्मिलित है? तो आप बोल कश्मीर में। जो आर्टिकल तीन सौ सत्तर हमारे मोदी जो मोदी द्वारा हटाई गई है कि वो पहले राज्य में क्या था, वो राज्य अलग माना जाता था, हम उस राज्य में नहीं जा सकते थे, जाते तो आपको वहां नहीं बसने देते, लेकिन अब वो राज्य वाले यहाँ और यहाँ वाले वहां जाके अपनी जमीन ले सकते हैं, मतलब वो भारत में पूरी तरीके से हो गया है। और तीन धारा तीन सौ सत्तर चलती थी, वो चलती थी जम्मू कश्मीर में, अब उसको हटा दिया गया है। ठीक है, एक ऐसा राज्य था भारत का जिसमें आर्टिकल तीन सौ सत्तर चलता था, मतलब उसमें कोई नहीं जा सकता है ना आ सकता है दूसरे राज्य के लोग। अब वहां जा सकते हैं, आ भी सकते हैं, कोई इशू नहीं है, वहां रह सकते हो, निवास कर सकते हो, सब कुछ जो हम और राज्यों में करते हैं वही कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की संघीय सूची में कितने विषय हैं? तो आप कहोगे संघीय सूची जो होती है उसमें सत्तानवे विषय है, सत्तानवे सौ इक्यानवे ऐसे करके आपको याद करना है, इक्यानवे छियासठ, पहले कितने सत्तानवे सौ इक्यानवे छियासठ ऐसे करके। और नेक्स्ट भारतीय संविधान की जो वही बहिष्कार किसके द्वारा किया गया, सॉरी यहाँ देखो भारतीय संविधान के राज्य सूची में कितने विषय हैं, तो आपको राज्य सूची में छियासठ विषय हैं और संघ सूची में है हमारे सत्तानवे विषय, याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है भारतीय संविधान की जो बहिष्कार किसके द्वारा किया गया, तो आप कहोगे जो भारतीय संविधान का बहिष्कार किया गया था वो किया गया था मुस्लिम लीग द्वारा, मतलब मुस्लिम लोगों द्वारा बहिष्कार किया गया था भारत के संविधान। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए, तो आप लोगों के बारह अधिवेशन हुए थे भारतीय संविधान सभा के कितने कुल अधिवेशन हुए थे, तो बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्ति किसे प्रदान थी, तो आप कहोगे केंद्र को ये शक्ति प्रदान थी, अवशिष्ट जो शक्ति थी वो केंद्र सरकार को प्राप्त थी। यहाँ कह रहा है राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने की व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में दी गई है, तो आप कहोगे जो राज्य में जो लगता है, ठीक है, राष्ट्रपति शासन वो आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत लगता है। और वित्तीय आपातकाल कब लगता है, तीन सौ साठ के तहत, जो भारत में अभी तक एक बार भी नहीं लगा। समझ रहे हो मेरी बात को, समझ लेना, जो कभी नहीं लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ कह रहा है संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ किससे संबंधित है, मतलब कि वो संशोधन से संबंधित है और संशोधन अफ्रीका से लिया गया है, समझ रहे हो मेरी बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया भारत, देखो भारत वर्ष गणतंत्र कब घोषित किया गया, तो आपको गणतंत्र राज्य कब घोषित किया गया था, तो आपको उन्नीस सौ पचास में गणतंत्र राज्य घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं, तो आपको बारह अनुसूचियां हैं। ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत क्या रखा गया है, ग्राम पंचायतों को रखा गया। बारहवीं अनुसूची को नगरों को रखा गया है। ओके, समझ रहे हो ना। चलो आठवीं अनुसूची में भाषा को रखा गया है। यहाँ बोला गया है संविधान सभा का अध्यक्ष कौन थे, आपको बताया राजेंद्र प्रसाद थे। भारतीय, यहाँ कह रहा है भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी, तो आप कहोगे नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में हुई थी। नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी, ठीक है, भारतीय संविधान सभा की। अब हम चौथी यूनिट को देख लेते हैं बेटा। चौथी यूनिट के बाद में चार यूनिट हमारी क्लियर हो जाएंगे, उसके बाद हम देखेंगे एक्स्ट्रा। इसमें हमारे मौलिक अधिकार से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं, धड़ाधड़ क्वेश्चन के आंसर दे दो, बहुत इंपॉर्टेंट है यार पॉलिटिक्स, तो ऐसे पढ़ लो कि आपका पॉलिटी में जाना है। यहाँ बोला गया है देखो पॉलिटिक्स में नहीं जाना, देखो ध्यान से। यहाँ बोला गया मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में बढ़े थे। देखो मौलिक अधिकार का मतलब क्या होता है, भाग नंबर एक में क्या है, राज्य के राज्य होंगे। दूसरे में क्या है, नागरिकता के बारे में दे रखा है, ये तो दे रखा है पांच से लेकर ग्यारह तक। तीन में क्या दे रखा है बताओ, तीन में क्या दे रखा है आपको? तीन में जो आर्टिकल दे रखा है, देखो तीन में जो दे रखा है वो दे रखा है हमारा मौलिक अधिकार। मतलब देखो पहले में हमारी क्या दे रखे है, एक से लेकर चार तक, उसके बाद में पांच से लेकर ग्यारह तक, पांच से लेकर ग्यारह तक क्या दे रखा है नागरिकता के बारे में, एक से लेकर चार तक क्या दे रखा है, मतलब एक से चार तक दे रखा है हमारा क्या, मतलब वो दे रखा है, ये नहीं मतलब बसेंगे कैसे, कौन सा राज्य में क्या होगा, राज्य की सीमाओं के बारे में, राज्य के बारे में डिस्कस किया गया, राज्य होंगे, राज्य के संघ होंगे, ठीक है। क्या पांच से लेकर ग्यारह तक नागरिकता के बारे में, और भाग नंबर तीन में मौलिक अधिकार, भाग नंबर चार में मौलिक कर्तव्य, नीति निर्देशक तत्व किसमें दे रखे हैं, भाग नंबर चार के काम है इक्यावन से लेकर इक्यावन का में दे रखा है, वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो आप जानते हैं, देखो स्वतंत्रता का अधिकार बिल्कुल मौलिक अधिकार है, समानता का अधिकार बिल्कुल मौलिक अधिकार, संपत्ति का अधिकार नहीं है, और एक शोषण विरुद्ध का अधिकार ये भी है। शोषण विरुद्ध तेईस और चौबीस में, मतलब छोटे बच्चों से काम कराना जबरिया, वो शोषण विरुद्ध का अधिकार कहलाता है। समझ रहे हैं मेरी बात को? समानता का अधिकार आर्टिकल चौदह से लेकर अठारह तक समानता का अधिकार चलता है, ठीक है। स्वतंत्रता उन्नीस से लेकर कितने तक चलती है, इक्कीस तक स्वतंत्रता, बिल्कुल सही है ना, बाईस तक ये हो जाएगा, बाईस से लेकर उन्नीस से बाईस तक स्वतंत्रता का अधिकार। हम उन्नीस में हम बोलने का अधिकार दे रखा, मंदिर बनाने का अधिकार दे रखा, इसका अधिकार वो अधिकार पता नहीं कहाँ का जो अधिकार है वो कर सकता है। और इक्कीस में क्या है, बीस में हमारे ये अधिकार दे रखा कि हम खाना पीना जो अधिकार, निजता का अधिकार आर्टिकल इक्कीस में दे रखा। बीस आर्टिकल बोलता है कि भाई हमें कोई कानून पकड़ के लेके जा रहा है तो हम पुलिस वालों से पूछने का अधिकार भी, क्यों पकड़ रहा हूँ मुझे, क्यों गिरफ्तार कर रहे हो। और चौबीस घंटा के अंदर हमें सुप्रीम कोर्ट के साथ मतलब सॉरी मतलब किसी भी जो मजिस्ट्रेट है उसके सामने हमें पेश करना उसका धर्म बनता है पहला चौबीस घंटे के अंदर। यदि वो नहीं करता है तो आप उस पर एक्शन ले सकते हैं, ये हमारा आर्टिकल ट्वेंटी बोलता है। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखना मेरी बात को। यहाँ बोला गया है वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार का प्रस्ताव है बताओ। भारत में जो मौलिक अधिकार है वो पहले सात थे, अब कितने रह गए, छह। सात में जो मौलिक अधिकार था वो था संपत्ति का अधिकार, उसको क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया गया, अब वो कानूनी अधिकार बन गया है, ठीक है, समझ रहे हो। हाँ, तीन सौ बारह के थ्रू रखा गया उसे। यहाँ देखो मौलिक अधिकार का कह सकते हैं स्थगन कब और कैसे, कब और कौन कर सकता है। मौलिक अधिकार का जो स्थगन कर सकता है वो कब और कौन कर सकता है, आपको बताना मौलिक अधिकार कौन चेंज कर सकता है। तो आर्टिकल चार की देखो क्वेश्चन नंबर चार की बात है, आपातकाल लागू होने पर राष्ट्रपति, जब आपातकाल लागू किया जाता है तब मौलिक अधिकार हमारे खत्म हो जाते हैं और वो राष्ट्रपति द्वारा ही किए जा सकते हैं कि राष्ट्रपति भाई मौलिक अधिकार आपके सारे छीन लेगा, ठीक है। तो आप कहते हो कि समानता का अधिकार है, हम नौकरी पा सकते हैं, सारे छीन जाते हैं, लेकिन आर्टिकल ट्वेंटी और ट्वेंटी वन नहीं छीना जाता। तो मैंने आपको बताया था कि आपातकाल जब लगता है तो उस समय क्या होता है, ट्वेंटी मतलब बीस और इक्कीसवां हमसे कोई भी हमारे मौलिक अधिकार नहीं छीन सकता कि हमारे जीने का अधिकार है, आर्टिकल इक्कीस बोलता है, और हमें कोई कोई पूछ हमसे कोई हमारे साथ कोई कानूनी कार्रवाई करता है तो हमसे पूछने का अधिकार, और हमें हमें उनसे पूछने का अधिकार है, तो हमें कोई भी छोड़ नहीं सकता, ठीक है। हाँ चलो पांचवा देख रहा है संपत्ति के अधिकार को किस संवैधानिक संशोधन द्वारा समाप्त किया जा सकता है। यहाँ कह रहा है संपत्ति के अधिकार को कौन से आर्टिकल, कौन से संविधान संशोधन हुआ था जिसमें खत्म कर दिया गया, तो आपको पता है चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उसको खत्म कर दिया गया था, सभी को पता होगा चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है। तो आपको पता है देखो भारतीय संविधान संशोधन में मौलिक कर्तव्य कितने हैं मौलिक, बताओ मौलिक कर्तव्य का उल्लेख है, बताइए। जो मौलिक कर्तव्य है वो पहले हमारे दस थे, अब कितने हो गए, ग्यारह मौलिक कर्तव्य हो गए, ठीक है, ग्यारह ग्यारह मौलिक कर्तव्य है। जो अभी आर्टिकल छियासी में संविधान संशोधन में दो हज़ार दो में हुआ था, उसमें एक बोला गया कि अपने जो चौदह साल तक मतलब छः से लेकर चौदह साल तक के जो बच्चे हैं उनको शिक्षा देने का अधिकार है, ठीक है। ग्यारह मौलिक कर्तव्य हो गए, इसमें गलत लिखा है, चलो कोई बात नहीं, गलती हो जाती है टाइपिंग वालों से, हमसे तो नहीं होगी ना, हम पढ़े लिखे हैं तो वो पढ़ लो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है राज्य के नीति निर्देशक तत्व संविधान के किस भाग में उल्लेखित है। देखो राज्य के नीति निर्देशक जो तत्व है ना वो कौन से आर्टिकल के संबंधित है, बताओ। सभी लोग बताएंगे। नीति निर्देशक तत्व की बात की जा रही है बेटा, नीति निर्देशक तत्व जो है वो भाग किसमें दे रखे हैं, तो कह रहा कह रहा देखो पांचवें भाग में, चारवें भाग में, चार भाग तृतीय भाग में या छठवें भाग में, बताओ। सातवें क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे चौथे भाग में है नीति निर्देशक तत्व, बहुत ही बढ़िया। नीति निर्देशक तो किसमें है, चौथे भाग में, ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाँ, और चौथे के काम में हमारे मौलिक कर्तव्य दे रखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है नीति निर्देशक तत्व का विचार किस देश से लिया गया है। देखो नीति निर्देशक को जब लिया गया है वो नीति कौन बनाएगा, नीति किसके द्वारा बनेगी, आप बोले आयरलैंड के द्वारा। नीति निर्देशक तो कहाँ से लिए गए, आयरलैंड से लिए गए बेटा। मौलिक अधिकार अमेरिका से लिए गए, ठीक है। और यहाँ देखो यहाँ बोला गया है भारत में राज्य के नीति निर्देशक तत्व किस संबंधित संविधान संबंधित अपनाए गए हैं, तो आपको नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से दिए गए बेटा, नीति निर्देशक तत्व दिए गए वो आयरलैंड से दिए गए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से लिया गया है संविधान संशोधन से। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखिए यहाँ बोला गया है भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को कब सम्मिलित किया गया, तो आपको उन्नीस सौ छिहत्तर में मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया, ठीक है, मौलिक उन्नीस सौ छिहत्तर में, कौन से बयालीसवें संविधान संशोधन जब ऐड हुआ था तब, ठीक है। यहाँ बोला गया है यहाँ बोला गया है संवैधानिक उपचारों का अधिकार संविधान का किस अनुच्छेद में है, तो आर्टिकल बत्तीस में है। कि आपको देखो आर्टिकल देखो हमारा कोई मौलिक अधिकार का हनन करता है, मतलब हमारा मौलिक अधिकार कोई हमसे छीनता है, तो हम सुप्रीम कोर्ट में article twenty thirty two article thirty two के तहत हम रिट जारी कर सकते हैं, समझ रहे हो, इस बात को याद रखना। ये हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है, हाई कोर्ट में नहीं सुप्रीम कोर्ट में हम कर सकते हैं आर्टिकल थर्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है आ, सुरक्षा का अधिकतर अधिकार कब स्थापित किया गया, तो सुरक्षा का जो थोड़ी रूस सूचना का अधिकार कब स्थापित किया गया? जो आर टी आई आई थी, जो आर टी आई जिसे कहते हैं ना, आर टी आई जो हम लोग आर टी आई डालते हैं ना, सूचना का अधिकार, वो दो हज़ार कब से प्रारंभ किया गया, कब से अस्तित्व में आया था? तो आप लोग दो, दो हज़ार छह से आया था। हम आर टी आई किसी भी मांग सकते हैं किसी के थ्रू, भाई ये बताओ क्या क्या तुमने काम कराया। हम गाँव में किसी प्रधान से मांग सकते हैं भाई तुमने क्या काम कराया, कितने पैसे बनाए, तो वो आर टी आई को थ्रू लगता है। आर टी आई जिसे बोलते हैं, जब कब अस्तित्व में आई थी? तो दो हज़ार छह में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको देखिएगा। यहाँ बोला गया है संविधान के किस संशोधन में राज्य के नीति निर्देशक तत्व को मौलिक अधिकार पर प्राथमिकता दी गई? तो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में दी गई थी। यहाँ बोला गया है भारतीय यहाँ बोला गया है भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का के अधिकार की गारंटी किस अनुच्छेद में दी गई है? देखो स्वतंत्रता के अधिकार जो है हमारा वो है बेटा आर्टिकल अठारह, स्वतंत्रता का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक राज्य की पहचान उनके अधिकारों को व्यवस्था की गई और अधिकार राज्य की आधारशिला है, ये कथन किसका है? तो, तो ये प्रोफेसर लुलास्की था, उसका था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकार को मुख्य विशेषता ये है कि वे राज्य द्वारा पारित विधियों के ऊपर है, इस कथन को बताएं। ये बोलता है पतंजलि शास्त्र बोलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य नीति निर्देशक सिद्धांतों का उद्देश्य जान जनता के कल्याण को प्रोत्साहित करने वाली सामाजिक व्यवस्था का निर्माण करता है, ये कथन किसका है? तो ये राजेंद्र प्रसाद जी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तत्व उद्देश्य और आकांक्षाओं की आकांक्षाओं की घोषणा मात्र है, ये कथन किसका है? तो ये है प्रोफेसर के सी here का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये सिद्धांत के आदर्श हैं जिनकी पूर्ति का सरकार कृत्य न कर, करेगी, ये किसने कहा था? ये कहा था एल सी केड़कर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व भारतीय संविधान के किस अध्ययन में किन अनुच्छेद में है? तो आप बोलोगे अध्ययन चार अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक है। ठीक है, अध्ययन चार का मतलब होता है भाग चार और आर्टिकल छत्तीस से लेकर इक्यावन तक नीति निर्देशक तत्व है, आपको बताया। संपत्ति के अधिकार के संशोधन में मौलिक अधिकार से सूची से हटा दिया गया था, तो वो हटा गया चौवालीसवें संविधान संशोधन के थ्रू। ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ, नहीं उन्नीस सौ छिहत्तर में वो हुआ था, अठहत्तर में हुआ था, ये अठहत्तर में दो साल बाद हुआ था, अठहत्तर में कहेंगे। ठीक है, चलो हमने चार यूनिट को पूरा किया। ठीक है, बाकी हम देखेंगे, हमने चार यूनिट को कंप्लीट कर दिया, चार यूनिट को हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे पार्ट टू में। पार्ट टू में आप वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और नोट्स को हमारे डाउनलोड कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching video, bye bye.